Hello friends, welcome to Study Fusion. और DRDO CRASH COURSE की आज ट्वेंटी वन वीडियो आज हम करने वाले हैं, जिसमें आज का टॉपिक होने वाला है दोस्तों हमारा बियरिंग्स। ऑलरेडी हम ट्वेंटी क्लास दोस्तों कर चुके हैं और इसी सीरीज़ की आज ये ट्वेंटी फर्स्ट वीडियो हम करने वाले हैं। और आज की वीडियो में हम समझेंगे कि बियरिंग्स का कैसे क्लासिफिकेशन किया जा सकता है और कितने प्रकार की बियरिंग्स हमारी होती है। तो बिना किसी देरी के दोस्तों आगे बढ़ेंगे। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। देखिए सबसे पहले दोस्तों बियरिंग्स क्या होती है। Bearing is a device used to support the rotating machine spindle and shafts in their location. तो जो भी रोटेटिंग मशीन स्पिंडल या फिर शाफ्ट्स होती हैं उनको उनकी लोकेशन में सपोर्ट करने का काम करती है हमारी बियरिंग। और इनके क्लासिफिकेशन की अगर बात करेंगे दोस्तों तो सबसे पहले जो इनका क्लासिफिकेशन किया जा सकता है अकॉर्डिंग टू फ्रिक्शन। और इसमें जो हमारे पास फर्स्ट बियरिंग होगी वो होगी हमारी frictional bearings. In these bearings and shafts are in direct contact. तो इस प्रकार की जो बियरिंग होती है उसमें जो बियरिंग और शाफ्ट है दोस्तों उनका सरफेस एक डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में होता है, या फिर इसको हम बोल सकते हैं कि शाफ्ट एंड बियरिंग हमारा सरफेस कॉन्टैक्ट में होती है। और इस प्रकार की बियरिंग में फ्रिक्शन को कम करने के लिए लुब्रिकेशन की आवश्यकता होती है और इनको लो स्पीड शाफ्ट में ही यूज किया जाता है। तो ये कौन-कौन सी हो सकती हैं दोस्तों? सॉलिड बियरिंग हो सकती है, बुश्ड बियरिंग, शेल बियरिंग या फिर पेडेस्टल बियरिंग। ये कुछ हमारे फ्रिक्शनल बियरिंग के एग्जाम्पल हैं। उसके बाद जो दूसरी होगी वो होगी हमारी anti frictional bearing. Bearings and shafts are not in direct contact, या फिर इसको हम कह सकते हैं कि इसमें जो कॉन्टैक्ट होता है दोस्तों वो होता है पॉइंट कॉन्टैक्ट या फिर लाइन कॉन्टैक्ट। इसमें हमारा बियरिंग एंड शाफ्ट्स का सरफेस कॉन्टैक्ट नहीं होता है। और इस प्रकार की बियरिंग्स को हम हाई स्पीड के लिए यूज़ करते हैं। और इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे ball bearing and roller bearing. जो बॉल बियरिंग होगी वो हमेशा हमारा पॉइंट कॉन्टैक्ट में होगी, वहीं पर रोलर बियरिंग हमारा लाइन कॉन्टैक्ट में होगी। तो ये हो गया दोस्तों हमारा अकॉर्डिंग टू फ्रिक्शन। इसके बाद एक प्रकार से और हम इसका क्लासिफिकेशन कर सकते हैं, वो है हमारा according to direction of load. और इसमें जो हमारी बियरिंग होती है वो तीन प्रकार की हो सकती है। फर्स्ट है जनरल बियरिंग, दूसरा पिवोट और फुट स्टेप बियरिंग और तीसरा है थ्रस्ट और कॉलर बियरिंग। तो अभी तक जितनी भी बियरिंग हमने देखी इन सभी को हम डायग्राम की मदद से समझने की कोशिश करेंगे। तो सबसे पहले फ्रिक्शनल बियरिंग्स में सॉलिड बियरिंग कुछ इस प्रकार की होती है। आइसोमेट्रिक व्यू यहाँ पर आपको दिया गया है। तो यहाँ पर जो ये सेंटर में होल है इसमें हमारी शाफ्ट रोटेट करेगी और इसमें ऊपर एक ऑयल होल दिया गया है जहाँ से हम इसको लुब्रिकेशन प्रोवाइड करेंगे।
सॉलिड बियरिंग का ड्रॉबैक ये है कि यह कुछ समय के बाद हमारी बियरिंग घिसने लगती है और वहीं पर इसको लुब्रिकेशन भी हमें अधिक प्रोवाइड करना पड़ता है। और इसका होल जब कुछ समय के बाद घिस जाता है और हमारी रोटेटिंग शाफ्ट को ठीक से सपोर्ट नहीं कर पाता है तो हमें ये पूरी की पूरी बियरिंग चेंज करनी पड़ती है। तो इस समस्या को सोल्व करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आई बुश बियरिंग। बुश बियरिंग में क्या किया गया, एक हार्ड मेटल का यहाँ पर बुश इंसर्ट किया गया, जिसका फ़ायदा यह था कि इसका वियर एंड टीयर होने के बाद सिर्फ हम इस बुश को निकालकर इस बुश को चेंज कर सकते थे, हमें पूरी बियरिंग को चेंज करने की आवश्यकता नहीं थी। तो ये दोस्तों हमारा solid bearing and bush bearing. और जो तीसरी थी दोस्तों शेल बियरिंग, शेल बियरिंग भी कुछ हमारा बुश बियरिंग के जैसी ही होती है, लेकिन उसके अंदर जो लाइनिंग की जाती है उसको हमें मेल्ट करके निकालना होता है और मेल्ट करके ही उसमें वो लाइनिंग की जाती है। तो शेल बियरिंग में कुछ इसी प्रकार की एक मेटल की लाइनिंग होती है अंदर, और उसके वियर टीयर होने के बाद उसको मेल्ट करके निकाला जाता है और नए मेटल की लाइनिंग उसमें चढ़ा दी जाती है। इसके बाद दोस्तों जो लास्ट था इसमें वो था हमारा पेडेस्टल बियरिंग और प्लमर ब्लॉक। तो ये कुछ इस प्रकार की शेप में जो हमारी बियरिंग होती है ये हमारा कहलाता है दोस्तों पेडेस्टल बियरिंग। तो इसमें आप देख सकते हैं एक लोअर पोर्शन होता है, एक अपर पोर्शन, और नट बोल्ट की सहायता से इसको इस प्रकार से कस दिया जाता है और इसके सेंटर में एक ये हमारा बुश लगा होता है। तो दोस्तों ये हो गई हमारी frictional bearing. Anti friction bearing में हमने बात की थी दो बियरिंग्स की, एक तो बॉल बियरिंग और दूसरा हमारा रोलर बियरिंग। तो according to load ball bearing हमारी जैसे लाइट, मीडियम या फिर हैवी सीरीज की हो सकती है। उसके बाद एक हमारा यहाँ पर डबल रो बॉल बियरिंग होती है, एक हमारा एंगुलर कॉन्टैक्ट बॉल बियरिंग हो सकती है, और उसके अलावा एक हो सकती है हमारी थ्रस्ट बॉल बियरिंग। तो ये सभी हमारी बॉल बियरिंग है। उसके बाद जो रोलर बियरिंग है वो कुछ इस प्रकार हो सकती है, जैसे cylindrical roller bearing, taper roller bearing और तीसरा नीडल रोलर बियरिंग। तो ये हो गई हमारी कुछ एंटी फ्रिक्शनल बियरिंग। यहाँ पे इस डायग्राम में काफ़ी अच्छे से दिखाया गया है। अब बात करें अगर according to direction of load, तो जो हमने बात की थी general bearing, foot step bearing या फिर थ्रस्ट बियरिंग, बड़े ध्यान से दोस्तों तीनों को समझिएगा। जो जनरल बियरिंग होगी हमारी, उसमें जो हमारा लोड होगा वो हमारे शाफ्ट के एक्सिस के परपेंडिकुलर होगा। तो जैसे कि यहाँ देख सकते हैं ये शाफ्ट का हमारा एक्सिस है और उसके परपेंडिकुलर यहाँ पर हमारा लोड लग रहा है। तो इस प्रकार की जितनी बियरिंग होंगी वो हमारी हो जाएंगी जनरल बियरिंग। उसके बाद सेकंड फुट स्टेप और पिवोट बियरिंग, इसमें जो हमारा लोड होगा दोस्तों वो हमारा होगा parallel to axis of shaft. जैसे कि आप देख सकते हैं ये नीचे हमारी एक बियरिंग है और हमारी शाफ्ट जो है कुछ इस प्रकार से यहाँ पर डाली गई है और इसमें जो लोड आएगा वो इस प्रकार से शाफ्ट के एक्सिस के पैरेलल आएगा। तो इस प्रकार की हमारी जितनी बियरिंग होंगी वो हमारी फुट स्टेप या फिर पिवोट बियरिंग हो जाएंगी।
उसके बाद लास्ट है हमारा थ्रस्ट और कॉलर बियरिंग। तो इस प्रकार की बियरिंग में क्या होगा दोस्तों, हमारी शाफ्ट में एक ये इस प्रकार का एक कॉलर होगा जो कि हमारे लोड को परपेंडिकुलर की बजाय पैरेलल में कन्वर्ट कर देगा। तो इस प्रकार से जो हमारा लोड लगेगा दोस्तों वो हमारा जो है शाफ्ट के एक्सिस के पैरेलल हो जाएगा इसमें, और ये एंड से हमें थ्रस्ट भी प्रोवाइड करेगा। तो इस प्रकार से ये हमारी तीन प्रकार की बियरिंग हो जाएंगी according to direction of load. अब बात कर लेते हैं बियरिंग मेटल्स की। तो बियरिंग्स हमारी काफ़ी मेटल्स में बनाई जा सकती है, तो उनको एक बार देख लेते हैं जो मेन मेन मेटल्स हैं जिनमें मैक्सिमम हमारी बियरिंग्स बनाई जाती हैं। तो यहाँ पर ब्रास है जैसे, तो ये हमारा मिक्सचर होता है कॉपर, ये यहाँ पर टीन दोस्तों गलत है, ये होता है कॉपर और जिंक का मिक्सचर हमारा ब्रास। उसके बाद ब्रोंज, यहाँ पर कॉपर और टीन का मिक्सचर। एक होता है हमारा गन मेटल, कॉपर टीन और जिंक का जो मिक्सचर होता है वो हमारा गन मेटल होता है। उसके बाद दोस्तों वाइट मेटल, ये हमारा टिन, एंटीमनी, कॉपर और लेड, इन चार मेटल्स का मिक्सचर होता है। फिर दोस्तों बेविट मेटल एक होता है जिसमें टिन, कॉपर, एंटीमनी ये तीनों होते हैं और इसका जो इस्तेमाल है वो किया जाता है दोस्तों शेल बियरिंग में। फिर लास्ट में हमारा हो जाएगा एलोय स्टील, जैसे कि निकल क्रोम स्टील, और इनका इस्तेमाल दोस्तों ज़्यादातर होता है बॉल एंड रोलर बियरिंग के अंदर। तो ये दोस्तों हमारे इंपॉर्टेंट मेटल्स हैं जिनसे हमारी मैक्सिमम बियरिंग्स बनाई जाती हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये सभी मेटल्स बियरिंग्स के टाइप आप अच्छे से समझ गए होंगे। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही रखेंगे। मिलता हूँ दोस्तों आपसे नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें, इसे शेयर कर दें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। Thank you and take care.